इस साल से बदल जाएंगे क्रिकेट के नियम। अंपायर के पास होगा रेड कार्ड। रेड कार्ड का इस्तेमाल और अन्य खेलों में होता है, लेकिन अब यह रेड कार्ड क्रिकेट में भी देखने को मिलेगा, जो कि अंपायर के पास होगा। प्लेयर्स के खराब और ऑब्जेक्शनेबल व्यवहार में सुधार के लिए ये नियम लाया गया है। इसमें अंपायर खिलाड़ियों के चार लेवल के अपराध के आधार पर ही अपना फैसला करेंगे। क्रिकेट हिस्ट्री में पहली बार होगा जब प्लेयर को मैदान से बाहर भेजा जा सकेगा। अंपायर इन कंडीशन में इस्तेमाल करेगा रेड कार्ड। एक प्लेयर के बार बार अनुशासन भंग करने पर, दो अंपायर के साथ हाथापाई या धमकी देने पर, तीन प्लेयर्स, ऑफिशियल्स या विजिटर्स के साथ हिंसा करने पर, चार खेल के दौरान मैदान पर किसी भी प्रकार का हिंसक व्यवहार करते पाए जाने पर। आउट करने का एक नियम हुआ कम। आउट होने के तरीकों की संख्या भी घटाकर 10 से 9 कर दी गई है। बॉल को हाथ से रोकने पर दिया जाने वाला हैंडल the ball up obstructing the field में गिना जाए। बैट का साइज पहले से ही तय होगा। बैट और बॉल के बीच बराबरी की टक्कर के लिए एमसीसी ने बैट के साइज की लिमिट भी तय कर दी है। अब बैट की चौड़ाई 108 मिमी, मोटाई सड़सठ मिमी और कनों की मोटाई 40 मिमी से ज्यादा नहीं हो सकेगी। क्रिकेटर सब बड़े बैट का यूज नहीं कर सकेंगे। बॉलर क्रीज से पहले कर सकेगा रन आउट। बॉलर जब बॉल डालने की तैयारी में रहता है और वो रन अप ले रहा है, अगर उसी वक्त नॉन स्ट्राइकर एंड का बैट्समैन क्रीज से बाहर निकल गया तो बॉलर उसे बिना क्रीज तक पहुंचे रन आउट कर सकता है।